सीरिल धरम पत्नी में भाईया ऐसा क्या हो गया कि धरम पत्नी को अपने पती को कहना पड़ा कि सबकी बारयाते आई डोली तू भी लेकर आना भाई जब पती दूसरी शादी करने के निकल जाएंगे तो पत्नी के पास और भी कल भी क्या बचेगा हिद्धुल्हन बनी प्रतीक्षा हाथों में आरती की थाली लिए अपने पिया के सामने यूँ क्यों गा रही है सबकी बाराते आई तू भी आना दुलहन बनाकर राजा जी हमको ले जाना अब देखिए प्रतीक्षा है पहले तो वो आपको दुलहन बनाकर ले ही जा चुका है अब बारी है दूसरी बार आन बान और शान के साथ दुलहन बनाकर आपको ले जाने की यह ड्रीम में ही हो रहा है रियल में तो फासिबल नहीं है यह अभी तो ड्रीम में हो रहा है कि मैं उसको बोर्ड रू की सबकी बाराते आ गई है यूनो जैसे सॉंग है तो फुल इमोशन सी है उसमें और कुछ नहीं है तो अभी भी मैं मंड़ पर विकस बैठी होई हूँ तो वो ही चल रहा है कि क्या होगा क्या नहीं होगा तो एक सीक्रिंस आ जाता है उसके दिमाग में रवी ऐसा जरूर करेगा आपकी उम्मीदों पर वो पानी बिलकुल नहीं फेरेगा फिलहाल तो यहाँ पर काव्या और रवी की शादी होने वाली है लेकिन जैसा कि हमने आप से बताया था कि दुलहन बदल जाएगी और वो दुलहन काव्या के जगे प्रतिक्षा बैट जाएगी दुलहन बनकर और शादी एक बार फिर से रवी की प्रतिक्षा से ही होगी तो जो गाने का सपना प्रतीक्षा ने देखा है वो पूरा हो जाएगा अब वो अलग बात है कि घरवालों में से किसी को नहीं पता है तब ही तो वो इस शादी का जश्न मना रही है बहुत गड़ड होने वाली है यह बता देते हूं बाकी ज़्यादा कुछ नहीं बताऊंगी बढ़ डेफेनिटली गड़ड होने वाली है क्योंकि हमें ड्रामा क्रिएट करना है तो गड़ड दो करनी वड़ेगी घरवालों को तो बिल्कुल भी इस बात का इल्म नहीं है कि यहाँ पर दुलहन की हेरा फेरी हो गई है खेर जब पता चलेगा तब देखा जाएगा जो होगा सो होगा फिलहाल तो प्रतीक्षा से शादी हो गई यह सोच कर ही सारे फैन्स खुश होंगे हिम मुंबई से सोनू शुकला के साथ एबीपी न्यूज रिपोर्ट अब को रखे आगे